गुद बॉर्निंग चिल्टर चिल्टर यू मस्ट एव लेंट अवाउट नाउन्स आपको पता है ना जब किसी हम पर्सन प्लेस और थिंग का नाम यूज करते हैं तो यूज नाउन की चका हम वर्ड यूज करते हैं यूज प्रोनाउन जैसे आपने लिली लिखा तो लिली अब भूर्ण है तो सकी चका और हमने शीमित किया तो शीवेट एक है अब हम यूज करेंगे डिनन वी ना दो लड़त या है и अलम् उड乐्यय्च. उप्रवल 2009 के लिः अगर हम दे यूज करेंगे तो लिजागे फिर is a girl तो अब उसके बाद यह नहीं लिखोंगी कि मीना वांस तो गोटो मार्केट शी वांस तो गोटो मार्केट जब मैं नेक्स्ट में लिखोंगी मीना के लिए कौन सा प्रोणाउन यूज करूंगी शी क्या है आई वी यू दे ही शी एंड इटार सब्जेक्ट प्रोणाउं यह सारे सब्जेक्ट प्रोणाउन यानि कि जो काम को करते हैं दो यू दू दावर्क ओके मैं लिखूंगी he does the work for him so him मुझ जाएगा क्या object pronoun okay object as they replace the object of the word जो उसको object को replace करते हैं दोजार object pronoun for example देखो this is राघव he is my friend राघव देखो दुबारा use नहीं किया ना तो उसमें कर दिया हमने he is my friend I like him him क्या हो जाएगा object pronoun okay Mrs. Maya is our teacher she teaches us English Mrs. Maya की जगह आमने she use किया we respect her her क्या हो जाएगा इसमें object to know और वी हो जाएगा subject to know these are my cousins they live in Mumbai I spend holidays with them यह मेरे cousins हैं तो cousins बहुत जादा है तो उनके लिए क्या यूज करेंगे हम they they live in Mumbai यह नहीं लिखेंगे ना cousins live in Mumbai we'll write they live in Mumbai I spend holidays with them with them them हो जाएगा object to know आदित्ते और आई आई आर क्लासमेट अब यह दोनों को मिलाके हमने कहा लिखना we study together our teachers praise us us क्या है इसमें object pronoun okay इसमें सब्जेक्ट अब्जेक्ट प्रोना इल तैल यू आई वी यू दे लिए यह शी इट यह सब्जेक्ट में हैं मी अस यू दें हम हर एंड इट को आई का क्या है वह दोनों जगा यू रो सकता है आई सब्जेक्ट पी हो सकता है और उसमें रहा करते हैं यू भी ऐसे होता है कैसे हम लिखेंगे ना it is a dark night ना तो उसके बार ऐसे भी हो सकते हैं तो हम यह भी लिख सकते हैं I like it इता जाएगा उसमें अब चेक्ट अब it is a dark night उसमें है वो subject ठीक है तो इसमें देखो correct उसमें आपने भरना है option देखके 1st वाल में I have got a pet dog can you give me your pencil it is an easy question option है he or it I am sleeping don't disturb me boys you should not disturb others my mother is in kitchen I will help her in cooking the old man is walking slowly I am going to help him in crossing the road I am going to Rohan's home this is my new bicycle will you ride it this is Riaz I play with him him क्या है इसमें object प्रोनों तो children you try to understand and do the exercise in the book next come is color the subject yellow and object pronouns green अब subject वले प्रोनाउन है जो वो हम yellow करेंगे कैसे दे को हम use करते है subject वी भी हमारा subject है यू भी हमारा subject और object दोनों है तो हमने उसको blue और green दोनों किया है she subject me object it object और subject दोनों होता है बट इसमें somehow color नहीं हो पा रहा था तो मैंने इसको green ही किया भी ओके but it can be used in subject and object both he is subject pronoun ऐसी बच्चो आई है इसे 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 सिंगल वर्ड तो इसमें highlight नहीं हो पा रहा था ये भी subject और object प्रोनाउन दोनों है ओके चल रहा तो I am sure you have understood subject and object pronoun चीक है practice it again and again so that you should be sure of it what is subject pronoun and what is object pronoun so that's all for today thank you